नमस्कार स्वागत है आप देख रहे हैं डॉक्टर साहिब मैं हूँ विजय कृष्ण और आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर अजय कुमार डॉक्टर साहब किसी परिचे के मोहताज नहीं हैं फिर भी आपकी जानकारी के लिए बता दू कि ये IMA यानि इंडियन मेडिकल Association के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं इसके अलावा ये Urology Society of India के भी पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं वर्तमान में ये पारस HMRI में Director Urology and Nephrology Transplant हैं इसके अलावा Palm View Hospital में भी ये Consultant Director Urology and Nephrology हैं बहुत-बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका हमारे जरुद दॉक्तर साहब पिछली वीडियो में आपने बताया था कि पारस HMRI में एक Men's Clinic भी चलता है, जिसमें सेक्स से संबंदित समस्याहों का समधान किया जाता है, तो इसमें महिला और पुरुष दोनों आज कल आपके पास आते होंगे, तो अभी जो लाईफ इस्टैल चल लाए है भी जो बीमारी लोगों में हो रही है जैसे डायबटीज है और ऐसी कौन से बीमारी है जिससे लोगों में स्क्स के परती अनिच्छा हो रही है और इससे बेडरूम कलर की भी विर्धी हुई है यह प्रशन तो बड़ा ही मुआ कूल है और अभी आज के परिपेक्ष में ये बड़ा ही अच्छा प्रश्न है इस पर मैं पहले भी बोल चुका हूं तो आज आपने मेंशन किया कि साथ पारस हमराई हॉस्पिटल में मेंस हेल्थ क्लिनिक है और वहां आप लोग इस तरह की समस्याओं के लिए क्यों लेकर उनका मैंनेजमेंट करते है तो मेरे हिसाब से मैं थोड़ा सा बैक्ग्राउंड में रखूगा अपना मेंस हेल्थ क्लिनिक और उसी में मैं बात करूंगा ये सेक्ष्वल वीकिनेस की जिसको कहते हैं तो सबसे पहले ये समझने की जरूत है कोई भी सेक्ष्वल एक्टिविटी के लिए सबसे पहले लि लिबिडो का मतलb हुआ इच्खा हुनी चाहिए तो लिबिडो में की इसेज़ें हैं लिबिडो होगा तो ख सेक्ष्वल वीकिनेस का मैं एक एक करके शुरू करता हूं कि अनिच्छा सेक्स के परती होना तो दो तरह की अनिच्छा हो सकती है, एक तो अनिच्छा इसलिए हुई कि साहब वो व्यक्ति जो उसने कभी किसी को बताया नहीं और उस व्यक्ति में जो पुरुष के गरंथियां होती ही हैं उसका विकास नहीं हुआ है ठीक से और जो पुरुष में शिष्ण होता है उसमें विकास नहीं हुआ है यह हुआ है तो इसमें एक बात और मैं बताता हूँ शिष्ण के साइज जो तो को पेनिस के साइज है नहीं तो डू विफ इसमेश नहीं सेक्शुल अग्ति एक्टिविटी और सेक्श विकास्टिसश दिक्शन परनेरे यह जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि बहुत लोग काते है कि मेरा पेनिस बहुत छोटा है, उसका बहुत बड़ा है, हम लोग पिसाब करते हैं तो देखते हैं तो उसका पिसाब बहुत बड़ा है, जो यंग लोग आते हैं हमारे यहां, तो उससे कोई मतलब नहीं है, हाँ, उन्यूज्वली छोटा हो जि दूसरी चीज हो सकती है कि उस व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसका अपने अंदर का जो सेक्स की इच्छा का यह है, मैंने सेक्स की इच्छा होनी चाहिए, उतनी नहीं हो रहे हैं, उसके कही कारण है। एक कारण तो बड़ा इंट्रेस्टिंग है, लोग समझते हैं बहुत यंग एज में, जो यंग बच्चे हैं, वो समझते हैं कि मास्टरवेशन बहुत किया था हमने इस्कूल में और कॉलेज में, उससे हमको लगता है कि अब एकदम सेक्स की परती कतम हो गया है, मैं बड़ा ह कमजोर हो गया हूँ, अब जो समाझें बैठता है, वहां भी गया है, लोग इस तरह की बात करते हैं ये अंगेज में, और उसको एक तो करेली या दूजे नीम चड़ी, उसके अलावा, ये भाई हकीम लोग जगह जगह अपना बोर्ड लगा दिये हैं, एक दम मेदिया किनी गलियां हैं, उसमें कहीं ने कहीं कोनो हाकीम बैठा हुआ है, अब बैठ करके ये ही पाठ पढ़ाता है, हाकीम हो, वैद्य हो, जो भी हो, मतलब जिनको कोई मेडिकल साइंस से उतना ग्या नहीं, सब को ही पढ़ाता है, अरे बाप, तुम तो इसम खतम हो गया, खलास ह ये हो गया, ये काड़ा पी और ठीक हो जा हुए, कभी कभी काड़ा पीने से भी मामला उसका जरबडा ने रगता है, लेकिन बचारा करता है, पूरिया डिसक्षाज, हमारे समाज में एक और चीज है, पीपूल दूनों डिसकस्ष दियर सेक्शुल एक्टिविटी विथ ओ और मैं हमेसा इन बच्चों को समझाता हूँ, जो मेरे पास आते हैं, उसमें जब बोलते हैं कि सर हमने बहुत मास्टरवेशन किया, हस्त मैं थूम किया, यंग एज में हमको अप से प्रदिच्चा, मैं समझाता हूँ, तो क्या दिक्कत हुई, अरे भाई, तुम कोई चीज तुम मर्द हो, कोई चीज यदि बनती है, के स्टिस में, प्रोस्टेट में, सेमिनल वेजी के लेही, तीनों मिल करके, सेमिनल फ्लूइड बनाता है, तो उसका काम है बनाना है, यदि तुम सवस्त हो, तो वो हमेशा सराब बनता रहेगा, अब तुमारी शादी तो हुई न करते हो, तो तुम्हारा ऐसे ही जाकूलेशन हो जाता है, और नहीं तो मास्टरबेशन करके निकालते हो, तो कौन गरबर है, यदि आंसु बनता है आंख में, तो आंसु निकलेगा नजी, नाक में नेटा जी बनता है, तो नेटा निकलेगा ना, यदि सलाइवा बनता है, तो वही प्रक्रिया इसमें भी है उसके लिए चिंता करने की आव एक दम ही आवश्रक्ता बच्चों को नहीं होनी चाहिए कभी कि मैं मजाग में करता हूं तो आचा ठीक है तुरा सीमेन निकलता है तुमाज सर्वेशन ते निकाल देते हैं तुम्हारा दुन्हों को उया इसको एक बार मांसिक धर्म होता है उसी तरह से तुम्हारा भी ये फीजोलोजिकल फेनोमेनन है इसके लिए टेंसल गुंची लेते हो जी बहुत साथ इसी मान जाता काता है जी अच्छा आगा तो थो थोड़ा एंटी डिप्रेशन देते हैं वो मस्त हो जाता है तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है यंग लोगों में दूसरी समस्या क्या है कि यंग और मैंने अब्जर्व किया है अभी उस पर पूरा स्टडी नहीं हुआ है जो यंग आईटी प्रोफेशनल्स है पता नहीं इतना मस्गूल रहते हैं पैकेज के फेर में इतनाने कम्पूटर के सा सामने दिन रात पड़े रहते हैं दिन रात उसी में लगे रहते हैं सबेरे से सामते हैं रात रात बर सब काम करता है सबेरे जाकर सोता है ददू चार पाच गंटा यह बड़ा यूज्वल फेनोमिनन आजकल हो गया है और यह यूज्वल होगी हमारे में सेंथ क्लिनिक में कि ऐसे बहुत लोगवार है कि मेरी कुछ लोगी की तो शाधी हो जाती है आइटी वाली से साधी हो चाया बहुत इंटिलिजन लड़की साधी हुआ साधी हो जाती है और साधी कue बाद आते है कि variance कि ये लोगी की हमारा सिक्स की चाही नहीं होती है कारण है अब एक रिशर्च करने की जरूरत है थोड़ा हुआ है लकिन होता है अथेंटिक नहीं हुआ है कि क्या कंप्यूटर पर हमेशा बैठे रहने से उससे जो जिसे आजकल मोबाइल के बारे में हुआ है बहुत तरह की बात आई है हमेशा मोबाइल इस्तिमाल करने से और क्या होता है प्रभाव पढ़ता है तो ऐसा नहीं कि कंप्यूटर के सामने प्रभाव प्रभाव है और यह बिमारी बहुत ज्यादा बढ़ती जा रहे है आईटी वर्लों जब तो कुछ शादी नहीं करता है या गर्ल्फ्रेंड नहीं रहती है तो इस नोट वरीड उतो अपना काम में मस्गूल है पैकेज केतना का मिल रहा है जतना बड़ा पैकेज हो वहाँ प्रॉबल्म होने लगती है या उसकी शादी हो जाती है प्रॉबल्म होने लगती है तब हम लोग के पास आता है हम लोग उसको इनवेस्टिगेट करते हैं sometimes there are psychological problems also वहम लोग देखते हैं physical problems जो है अब यहीं पर सारी बात बता देता हूँ कि physical problem जो होता है जैसे कि उसका जो sexual organs है, उसमें कोई deformity नहीं है, गरबड़ी तो नहीं है, उसको अंदाजे नहीं है, कि उसका sexual जो है, यह जो पेनिस है, वो बच्पने से पैदाईसी मुड़ा हुआ था, छेद उसमें नीचे था पिसाब करने का, वो बना कार रहा था, कोई प्रोब्लम नही मुड़ा हुआ है, अब वहीं से उसका डिप्रेशन शुरू होता है और बाकी चीज़ होती है, तो इन सब चीजों को फीजिकल एजामनेशन हम लोग कर लेते हैं, उसके बाद कुछ बीमारियां जो है, यंग एज में भी हो जाती है, अब यंग एज को डाइबिटीक हो गय अनिक्षा परगट करता है, दूसरा यंग एज में हाइपरटेंशन हो गया, यंग हाइपरटेंशन कभी कभी किड्नी के गरवड़ी के बज़े से होता है, और कई गरवड़ियां है, ऐसे हाइपरटेंशन ज्यादा तर तो नहीं पता रहता है, अम लोगों को 80% हाइपरट करने का one of the organs है, सुपरारिनल में तो problem नहीं है और brain में कुछ ग्रंथियां उसे problem नहीं करते हैं, तो hypertension and diabetes को हम लोगों जरूर रूल आउट कर देते हैं, उसके बाद उसके sexual hormones को चेक करते हैं और उसको देखते हैं, एक बात यहाँ बता दू, कई बार हमारे हाँ मरी आता है, अब लोगों तो बुझाता है, पूरा बेवसाईग चीज है, हमको जोन्ची का जरूरत नहीं है, उसको पालतू जाच काय लेकरावे, अब उसको ब्लडवा तो सिंपूल उतने लेता है, अब मशीन में आजकाल होना है, तो मशीन में एक बटन दाविये तो हो, आच्छो ब हर्चा तो उतने हैं, तो उख देगा कि हम आपका सॉब टेस्ट बे कर देंगे, अब उसमें टेस्ट्रोन का टेस्ट कर देता है, अब टेस्ट्रोन का लेवल उसका आगया एक सो साथ, मिनिमम होना ची अड़हाई सो, जनरल ही रता है साथ साथ साथ, अब लगा बोडाया, अब हम तो टेस्ट्रोन में बोडी में नहीं बन रहा है, अब हम जो हैं सेक्षॉल वीक्नेश उसको मानसिख रूपते होने लगता है, लेकिन मैं यहां पर एक डिक्तम देखु, इसको कोई मतलब है, उसको जहां उससे मतलब है वो बात की बात है, इसको दिमाग से निकाल देना चाहिए, जब तक कि एकदम आइसान अट्रेस्टोरोन का लेवल जीरो हो, पचास हो, चालीस हो तो ही दूसरी बात है, तो जैसा हमने बताया कि यंग एज में यह सब कारण हो सकते हैं, और मैं बता रहा हूं, इधर बाढ़ा गई है, हमारे मेंसेल क्लिनिक में, आइटी प्रोफेशनल्स की, मैरिटल दिसहार्मोनी, इस बार तो ऐसा भी हुआ है, कि अब बचारा हुआ आया, साधी करके, अभी कई मरीज हमारे मेंसेल क्लिनिक में हैं, जो साधी किया, तुरत्य आगया, दू-तीन दिन के बाद, चार दिन के बाद, मेरी वाइफ तो चली गई, अरे क्यों चली गई भाई, हमारा कोई सेक्शुल डिजायर नहीं होता है, हमके डिड़ शी ट्राइ, हाँ, वो बोलती है कि हम तो ट्राइ की, हमको नहीं होता है, तो ये बड़े खतरनाक इस सेक्शुल है, ठीक है, तो हम लोग काउंसिलिंग करते हैं मेंस्वल क्लिनिक में, हमारे साइकोलजिस्ट है, क्लिनिकल साइकोलजिस्ट जो करते हैं, हमारे साइकाटरिस्ट भी हमारे साथ है, हमारे गानेकोलजिस्ट भी हमारे साथ है, पूरी टीम है, तो ये टीम पूरा investigate करके कोशिश करती है कि उनकी marital harmony बन जाए और इनका sexual problem है जो problem नहीं है वो problem है तो वो जाए और यह दी physical problem है या hormonal problem है तो उसको भी सुधार करने की हम लोग कोशिश करते हैं तो इस तरह की चीजें लेकिन बहुत वारी भी होता है अब यह पताते हैं बाप माई लड़का आईटी में है, लड़की आईटी में है, दुन्दू बंगलोर में है, चापुना में है, अब उन लड़किया का गर्ल फ्रेंड, बॉइफ्रेंड है, अब माता-पिता के दबा में बिवा कर ली, और साफे पहले दिन बोल देती है, देखो भाई, माता- कोई दूसरे से सम्मान है, आहाम तो बाहर ही न कहें हैं, कि तुम sexually important हो, इसलिए तुमको छोड़ रहे हैं, ये एक बार नहीं, मेरे पास personally, करीब-करीब, if I am not wrong, करीब आधा दरजन हमारे पास ऐसे case है, अब पहले भी रहे हैं, लड़का लड़की साथे पढ़ता था, उसको बना दिया, important है, उसकी साधी, दूसरे जगा होई तो मार बाल बच्चा लेके must है, ऐसे कई लोग है, तो ये भी एक जानने की ज़रुत है, कि इस तरह का भी इल्जाम लगा जाता है, कि इनको अनिच्छा है, लेकिन इसी बात होती नहीं है, तो अब थोड़ा आगे बढ़ा जाए, प्रॉड लोगों में, प्रॉड लोगों में है क्या कि पहले से कोई उनको दिक्कत नहीं थी, यवाज है, absolutely fine, और अचानक 40-40 के उमर में और ये होता है, suddenly उनको सेक्स के परतियन इच्छा होने लेगी, पचास वाले भी आते, पच्पन होशे तो सेक्स का को अचानी वी उमर नहीं है, एक कहानी राजा तीक कुछा उन्होंने पता कराया, चिक कर गानि हो नहीं हो दो लॉटी, जब तक रोटी खाते रहांगे, वह वी शरीर कर चानी नहींन पर लोटी, प्रक्राश्यकों नहीं होगी, उनको बढ़े च्पन काई प्रक्राण की कारा हो जाते हैं, चालिस पर तालिस में है कि पती पत्नी भी की उमर बढ़ती है, पत्नी को कोई बिमारी हो गया, कुछ हुआ, इस तरह की चीजे हुए, तो उस तरफ से एक समस्चा होती है, दूसरी उनकी अपनी समस्चा हो जाती है, हार्ट का प्रॉब्लम हो गया, उनका हाइप हो गया, डाइबिटीज हो गया, अब उसमें तो दवाईया चलती है, अब जैसे हाइपर टेंशन ने बीटा ब्लॉकर चलता है, वो शेक्स की इच्छा को गटाता है, डाइबिटीज एदी अनकंट्रोल है तो गटाता है, हार्ट का दी प्रॉब्लम है, बहुत सी दवाईय चलती है उसमें, अब दूसरा आदमी ढर भी जाता है, कि सेक्षॉल अक्टिविटी जादा करेंगे, तो मेरे हाट पर असर पड़ेगा, और कभी-कभी ऐसा होता भी है, बहुत आदमी को, कुछ लोका तो ऐसा हो जाता है, उमर जादे हुए, लेगे नहीं होता है, कि हीरिस नहीं लोगा, कुछ बड़े-बड़े लोग भी हुए है, कि साथ बेडरूम में मरे हुए पाए गया, अचाना कुर्याज, पूरी कहानी निकलती नहीं है, तो होता क्या है, कि बुड़ापा में है हाट है कमजोर, अख खा लेते हैं भीयागरा, और व्यागरा का सबसे बड आपका ब्लड का सर्कुलेशन, सेक्शोल अक्टिविटी में एक तो पूरा अक्टिविटी आप करेंगे, उसके चलते एक तो ब्लड का फूलिंग दूसरे और अर्गन में हो जाता है, और हाट को कम मिलेगा ये ब्लड और आप एक्टिविटी जादे करिएगा, हाट उसको करेंगे शिल्डेनाफिल नहीं है, लेकिन उन लोग के लिए है, तो समहल के हाट की प्रोब्लम है, ये तो समहल के इन सब चीजों को खाने की जरूरत है, तो अपिशाब की दिक्कत हो गई, प्रोस्टेट लेंड बढ़ गया है, और ज्यादा एदी उमर बढ़ गई, तो से पढ़ रहे थे, पचहतर साल के बुड़े ने, बिजनेसमेन ने, मौमबे में, एक होटल में, एक यूबती के साथ बलातकार किया है, फर्स्ट पेज टाइम सब इंडिया में हाया है, मेरा मानना है कि उस आदमी का जरूरू प्रोस्टेट बढ़ रहा होगा, जब सेक्शुल लिजायर घाड जाता है, अब जो रात भर पिसाब करते रहेगा, पिसाब ठीक से ओवे नहीं करेगा, और यह सबस्या होगी, तो सेक्शुल लिजायर तो अटमेटिकली कम हो जागा, तो मेरे हिसाब से, मैंने नटशल में बहुत सी बाते बता दी हैं, और इतना लोग, तो कहते हैं कि आपका ये वाला, मैं बड़ा चाहँ से सुनता हूँ, तो मैंने का ठीक है, और मैं दूंगा, तो और आप लोग सुनियेगा, तो हमको लगता है कि इतना काफी है, आज के लिए, धन्यवादू. उमीद करता हूँ, डॉक्टर साहब ने जो बताया, आपको समझ में आ गया, इन्होंने बताया कि कैसे यंग कपल इन दिनों सिक्स की समस्या से जूज रहे हैं, बेडरूम जगडे बढ़ रहे हैं, तो आप डॉक्टर साहब जितनी बाते बताएं, आप बिलकुल उन्हें बच सकते हैं, आप देख रहे हैं डॉक्टर साहब, इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही, अगले एपिसोड में आप से फिर से मुलाकात होगी, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल डॉक्टर साहब को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरंत कर ले, आप हमें फेस्बुक पेज पर भी फॉलो और लाइक कर सकते हैं, तब तक के लिए नमस्कार